एक आप सब आशा करता हूं कि आप ठीक होंगे स्वागत करता हूं एक बार फिर अपने यूट्यूब चैनल एक्जाम जैस्ट में आज मैं आपको बताने वाला हूं के एंटी के जो पेपर होने वाला है एंटृ पीचिक जो किसτιोफिक में यह total कुछ similar उपका पढ़ने तो मैं आपको बताने वाला हो आपको पता ही होगा कि पंपर होने वाला वह तीन सब्जेक्ट है एक तो जर्णल स्व और मेरे ख्याल से रीजनिंग तीस नमबर का रीजनिंग और कौलिटी अप्टूट तीस नमबर का जन्रल अवेडनेंश जो है वह साथ नमबर तो मैं आपको quality aptitude से सुरू करता हूं कि इसके अंदर जो चैप्टर रहेंगे और उसमें से कितने-कितने marks का या कितना-कितना वेटेज रहेगा तो यह आप देखिए quality aptitude जो simplification है उसके अंदर से चार या पाच नंबर का आएगा आपका सवाल और यह जो पिंग होंगे कम होंगे board, Mass Rule, Fractions, Scores, Indies, et cetera और Interst में से percentage में से इंटरेस्ट में से एक या दो सवाल जो परसेंटेज यह उसमें से दो या तीन सवाल, ratio proportion में से एक या दो सवाल, average में से दो या तीन सवाल problem और age में से एक या दो और speed time and distance में एक दो औलजेब्रा में से एक या दो आ सकता है, Profit and Lose में से दो या तिन, Number Series में से दो या तिन, Mansuration में से एक या दो, Time and Work में लेक या दो, ऐसे Mixture and Problem में एक या दो, तो आप देक सकते हैं कि जो ज़्यादा Weightage का है, इसके अन्दर Topic जो बनता है हमारा, वो बनता है Simplification का. सिंप्लिफिकेशन में से 4 या 5 सवाल आ रहे है तो आपको सिंप्लिफिकेशन बहुत अच्छे तरीके से करता होगा एक और इतना मुश्किल सिंप्लिफिकेशन होगा 3 सवाल तो असान हो में से सवाल दो कि एनलोजी मेंसे सीरीस मैंसे कोडिंग में से सीरीस ने पूछता हूँ थोड़े तफ पूछता इस pronounced lip प्राइब्लेट डीलेशन बहुत असान होता है इसमें दो सवाराश रहे है क्लोक एंड कलेंडर में से बहुत आसान पूछता है डारेक्शन में हाँ थोड़ा पूछ लेता है कॉम्प्लीकेटिड और अरेंजिंग अरेंजिंग के जो अर आर भी कितने भी पेपर में इस इंग के जितने बी सवाल होते हैं वो काफ़ी कि होते होते हैं он को तेकन होते हैं बहुत टाइम लेता होद्ट ुर्जियों और जेटने पार्रेंगा के लिजाना से कर लिजिए। वर्ड वर्मेशन मेंसे दो सवाल आ सकते हैं यह आप देख सकते हैं कि किसमें आपको कितना कितना पढ़ना अब जो लाज सब्जक्ट आता है वह आता है जर्नल अवेर्नेंस जर्नल अवेर्नेंस आप जानते हैं कि सिर्फ जर्नल अवेर्नेंस का मतलब सिर्फ जर्नल नौलिज नहीं है इसके अंदर आपको सब्सक्राइब आठ से छे नंबर का आपका करेंट अफेर होगा और बाकि बेचे वे नंबर की जन्र नोलीज होगी साइन्स के अंदर फिजिक्स केमिस्ट्री में और बायलोजी टीनों आ जाती है यह आप देखिए एंवायर्मेंट में से एक या दौ सवाल लिविंग बिंग लिविंग ऑर्गैनिजम में से एक सवाल आ सकता है और लाइफ प्रोसेस में से कोष्टन बन सकता है नैच्रू सुझ में से एसिड बेस में से जो कैमिकल जो लो है वो आप ठीक से पढ़के जाईएगा साउंड चेप्टर जो है किसी भी पेपर के लिए और आरारबी के लिए बहुत इंपोर्टेंट है लाइट साउंड और इलेक्टिशिटी तीनों चेप्टर बहुत इंपोर्टन्ट है इसलिए आप इन्हें अच्छे से करके ज आपको बताना चाहूंगा कि जो अरारबी का पेपर है वह एक एक सो माक्स का होगा और यह 90 मिनट का होगा इसमें हां हो सकता है कि कट ओफ थोड़ी हाई चली जाए क्योंकि आपको जैसा पता है 35,000 के लगबग पोस्ट हैं और लगबग 137 लाख एक करोड 37 लाख बंदों सब्सक्राइब करें धन्यवाद